Hello everybody, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं भी बहुत बढ़िया हूँ, बहुत मज़े में हूँ। लास्ट वीडियो में हमने हमारा silk road नाम का जो चैप्टर था वो स्टार्ट किया था और हमने उसका पार्ट वन कवर किया था। उसमें हमने ये देखा था, उसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, उसको रिकैप कर लेते हैं। उसमें हमने देखा था कि जो निक मिडल्टन नाम के एक ज्योग्राफी टीचर हैं, उनको अपना कोरा कंप्लीट करना था, यानी कि माउंट कैलाश के आसपास उन्हें चक्कर लगाने थे, जिस वजह से उन्होंने एक कार यानी कि एक गाइड उन्होंने हायर किया जिसका नाम सेटन था, और एक फ्रेंड डैनियल के साथ उन्होंने अपनी जर्नी स्टार्ट करी थी from the hills of Rabu. And then उसके बाद वो आगे बढ़ते गए, बढ़ते गए, बढ़ते गए और होर नाम के एक प्लेस पे पहुँचे। इस बीच में उन्हें काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टीज फेस हुई, क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा स्नो थी वहाँ पे और काफ़ी सारे उन्होंने वहाँ पे जो दृश्य हैं, जो नज़ारे उन्होंने देखे, वो उन्होंने वहाँ पे हमें एक्सप्लेन करे हैं। ऑल्सो अब वो एक होर नाम की प्लेस पहुँच गए हैं जहाँ के जो, और वहाँ पे वो कहाँ खड़े हैं, एक टायर शॉप के बाहर खड़े हैं, क्योंकि डैनियल उनके साथ कोरा करने नहीं जा रहा, वो वहीं से वापस लहासा यानी जो कैपिटल ऑफ ऑफ टिबेट है जहाँ से वो आया है, वहीं वो वापस वहाँ जा रहा है। अब हम आगे पढ़ते हैं क्या होता है स्टोरी में आज हमारे पार्ट टू वीडियो में। We had suffered two punctures in quick succession on the drive down from the Salt Lake, and Satan was eager to have them fixed since we since they left him with no spares. तो जब से वो उस सॉल्ट लेक से जहाँ पे उन्होंने बैठ के हॉट नूडल्स खाए थे, अपना लंच किया था, वहाँ से लेके यहाँ तक होर तक आने में उनकी गाड़ी के दो बार पंक्चर हो गए हैं। पहली बार तो उन्होंने अपना टायर चेंज कर लिया, ठीक है, लेकिन जो दूसरा पंक्चर हुआ वो उसमें उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपना एक फ्लैट टायर लगाया। अब इस टायर्स की पिक्चर आप देखिए, ये जो टायर्स आप देख रहे हैं इस पे ग्रिप है, इस पे जो ऐसी डिज़ाइन बनी हुई है वो ग्रिप वो ग्रिप है इनकी, यानी कि ये रोड्स पे चलने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, अच्छी कंडीशन में है ये सारे टायर्स। लेकिन ये टायर इस पर वो डिज़ाइन नहीं है, यानी कि बिल्कुल फ्लैट हो चुका है, तो ये ख़राब हो गया है, यानी कि बहुत यूज़ हो गया है। अब ये टायर को और यूज़ नहीं कर सकते, ये नहीं चल सकता है। तो वो ये बोल रहे हैं कि अब सेटन को अपना टायर फिक्स करना था। क्यों फिक्स करना था? क्योंकि जो दो बार उनकी गाड़ी का पंक्चर हुआ, पहली बार तो उसने नॉर्मल सही वाला टायर लगा दिया, दूसरी बार उसके पास कोई स्पेयर टायर नहीं था, यानी कि कोई एक्स्ट्रा टायर नहीं था, तो उसके पास यही एक नॉर्मल टायर, एक ख़राब सा टायर पड़ा हुआ था, वही उसने लगा दिया। तो अब वो चाहता है कि वो उसको रिप्लेस करे, क्योंकि ये वाला जो सेकंड टायर था वो बहुत स्मूथ था as my bald head. Bald head यानी a person having no hair on his head, जो गंजा इंसान होता है एग्जैक्टली उतना ही फ्लैट ये टायर था जो कि सूटेबल नहीं था रोड्स पे चलने के लिए। तो उसको अब ये टायर चेंज करना था, किसको? सेटन को। Hor was a grim miserable place. Grim क्या होता है? अगली और ग्रे, बहुत ही ग्रे और अगली ख़राब सी प्लेस थी, बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा था यहाँ पे ऑथर को। There was no vegetation whatsoever, just dust and rocks liberally scattered with years of accumulated refuse, which was unfortunate given that the town sat on the shore of Lake Mansarovar, Tibet's most venerated stretch of water.
एक्यूमुलेटेड मतलब कोई चीज़ जो गैदर्ड है एक जगह इकट्ठा होके रखी है। रिफ्यूज़ यानी कि गार्बेज, गंद, कूड़ा। तो वो ये कह रहे हैं कि जो होर नाम की प्लेस थी बहुत मिजरेबल थी, बहुत बकवास जगह थी, यहाँ पे कोई वेजिटेशन नहीं थी, यानी कि कोई पेड़ पौधे, प्लांट्स, ग्रीनरी कुछ भी नहीं था। यहाँ पे बस बहुत सारी डस्ट यानी धूल थी और बहुत सारे रॉक्स, पत्थर ही पत्थर थे हर जगह। और हर जगह ऐसा लग रहा था सालों से इकट्ठा किया हुआ कचरा पड़ा हुआ है वहाँ पे, किसी ने कोई इनिशिएटिव नहीं लिया उसको क्लीन करने के लिए। और ये कितनी अनफॉर्चुनेट बात है, यानी कि ये कितनी दुख की बात है, कितनी सोचने वाली बात है कि जो टाउन है, जो होर जो शहर है, ये कहाँ पर है? लेक मानसरोवर के शोर पे है, यानी कि उसके किनारे पर ये पूरा शहर बसा हुआ है। और लेक मानसरोवर क्या है? टिबेट की सबसे वेनरेटेड, वेनरेटेड यानी सबसे रिस्पेक्टेड स्ट्रेच ऑफ वाटर है, सबसे मानी और सबसे जानी हुई रिलीजियस वाटर है लेक मानसरोवर। और उसी के पास में ये शहर है जहाँ पे कूड़ा कचरा गंद है, बिल्कुल मिजरेबल और ग्रिम सी प्लेस है। Ancient Hindu and Buddhist cosmology pinpoints Mansarovar as the source of four great Indian rivers, the Indus, the Ganges, the Satluj and the Brahmaputra. तो वो कह रहे हैं कि जो इंडिया के सबसे बुद्धिस्ट कॉस्मोलॉजी, कॉस्मोलॉजी यानी कि science about the origin and the development of the universe, तो जो पुराने बुद्ध बौद्ध धर्म के लोग हैं जिन्होंने साइंस काफ़ी पढ़ी हुई है और जिनको पता है कि कौन सी चीज़ कहाँ से ओरिजिनेट हुई है, कौन सी चीज़ कहाँ से शुरुआत हुई है, उन्होंने ये कॉस्मोलॉजी के थ्रू ये बताया है कि मानसरोवर एक ऐसा लेक है जहाँ से हमारे हिंदुस्तान की चार इंपॉर्टेंट रिवर्स निकलती हैं। रिवर इंडस, ये रही आपकी रिवर इंडस, यहाँ पे ये यहाँ पे कहीं पे लेक मानसरोवर पड़ता है आपका, यहाँ पे कहीं आपका लेक मानसरोवर है और यहीं से आपकी निकल रही है इंडस, ये आपकी सतलुज है, ये आपकी ब्रह्मपुत्र है और यहीं से आपकी निकल रही है गैंजेस, गैंजेस यानी रिवर गंगा। तो ये बता रहे हैं कि इतना अच्छा, इतना रिलीजियस माना जाना हुआ लेक है और इसके आसपास कितना कूड़ा, कितना गंदा सालों से इकट्ठा यहाँ पे करके रखा है लोगों ने। Actually, only the Satluj flows from the lake, but the headwaters of the others all rise nearby on the flanks of the Mount Kailash. Flanks यानी साइड से। तो वो कह रहे हैं कि एक्चुअली लेक मानसरोवर से ये चार रिवर्स कंप्लीटली नहीं आती है, सिर्फ रिवर सतलुज ही है जो मानसरोवर से ही निकलती है और जो बाकी तीन रिवर्स हैं वो माउंट कैलाश के फ्लैंक्स यानी साइड्स में से निकलती है। We were within striking distance of the great mountain and I was eager to forge ahead. तो वो कह रहे हैं कि स्ट्राइकिंग डिस्टेंस यानी कि हम लोग बस थोड़े ही पास अब पहुंच गए थे, कहाँ के, माउंट कैलाश के, मतलब पहुंचने वाले थे, कुछ अभी डिस्टेंस बचा था। फॉर्ज यानी कि पुट टुगेदर या build up, and we were just forging ahead यानी बस अब हम पहुंचने ही वाले थे।
But I had to wait, पर ऑथर को अभी वेट करना था। Satan told me to go and drink some tea in the whore's only cafe, which, like all the other buildings in town, was constructed from a badly painted concrete and had three broken windows. तो अभी उसने बोला ऑथर ने कि अभी मुझे वेट करना था क्योंकि सेटन ने मुझे बोला कि होर में सिर्फ एक, एक ही कैफ़े है, तो बोला आप यहाँ पे बैठ के जब तक चाय वगैरह पियो, 10-15 मिनट का ब्रेक लो, तब फिर हम आगे बढ़ेंगे फिर। और उन्होंने बताया कि वो कैफ़े कैसा था, वो कैफ़े बहुत गंदा सा था। क्यों? क्योंकि उनकी जो वॉल्स थी वो बहुत, वो बिल्कुल म-, बुरी तरीके से पेंटेड थी, कॉन्क्रीट यानी कि पु-, दीवारें इधर उधर से टूट रही थी, पेंट निकल रहा था हर जगह से, और वहाँ पे 3 विंडोज़ थी और तीनों बुरी तरीके से टूटी हुई थी। The good view of the lake through one of them helped me to compensate for the drought. तो यहाँ पे इस लाइन का मतलब ये है कि एक टुक-, तीन टूटी हुई विंडोज़ में से किसी एक टूटी हुई विंडो में से मुझे लेक मानसरोवर का व्यू दिख रहा था, जो कि इतनी गंदी सी जगह को कॉम्पनसेट कर रहा था। यानी कि इस पूरी गंदी सी बेकार सी जगह में सिर्फ एक ही चीज़ अच्छी थी कि टूटी हुई विंडो से मुझे लेक मानसरोवर का बहुत शानदार व्यू दिख रहा था। तो एक वही जगह थी जिसकी वजह से मैं वहाँ बैठ के 5-10 मिनट बैठ के मैंने चाय पी, अदरवाइज़ बहुत ही ख़राब जगह थी वो। I was served by a Chinese youth in military uniform who spread the grease around my table with a filthy rag before beginning, bringing me a glass and thermos of tea. Filthy यानी कि डर्टी, गंदा, और रैग यानी कि स्क्रैप क्लॉथ यानी फटा पुराना गंदा सा कपड़ा। तो वो कह रहा है जब मैं उस कॉफ़ी शॉप में वहाँ पे बैठा टी लेने के लिए, तो वहाँ पे क्या हुआ, एक चाइनीज़, अ, लड़का वहाँ पे आया और उसने मिलिट्री टाइप की कोई ड्रेस पहनी हुई थी। उसने बहुत ही गंदे से फटे पुराने कपड़े से, ऑयली कपड़े से मेरा टेबल पोंछा, क्लीन किया और क्या लेकर आया मेरे लिए, फिर एक पानी का ग्लास लेके आया, अ, एक, एक नॉर्मल ग्लास लेके आया और थर्मस लेके आया जिसमें टी भरी हुई थी। Half an hour later Satan relieved me from my solitary confinement and we drove past a lot more rocks and rubbish westwards out of the town towards Mount Kailash. फिर आधा घंटा उस कॉफ़ी शॉप में वो लोग बैठे, थोड़ा सा ब्रेक लिया, फिर सेटन ने बोला कि अब चलते हैं। तो वो बोल रहे हैं कि अब सेटन ने मुझे ऐसा रिलीफ किया, यानी इस गंदी सी कॉफ़ी शॉप से मेरा छुटकारा मुझे मि-, दिलवाया, और सॉलिटरी यानी अकेले जो कन्फाइनमेंट इस गंदी सी जगह में मैं बैठा था वहाँ से मैं निकल के हम लोग ड्रोव करें, यानी कि हम ड्राइव करके फिर ले कैलाश पर्वत की तरफ, माउंट कैलाश की तरफ हम लोग चले। और रास्ते में बहुत सारे रॉक्स आए थे, पत्थर आए थे और रबिश यानी गंदगी यानी कूड़ा कचरा हमें और मिला हमें रास्ते में। My experience in Hor came as a stark contrast to accounts I'd read of earlier travelers' first encounters with Lake Mansarovar. Stark का मतलब क्या है? बिल्कुल प्लेन, या आप कह सकते हो ऑपोजिट। कॉन्ट्रास्ट यानी ऑपोजिट।
तो ये कह रहे हैं कि जो मेरा एक्सपीरियंस था होर में आने का वो बिल्कुल ही स्टार्क था, यानी बिल्कुल ही अजीब था और बिल्कुल ऑपोजिट था उन लोगों की किताबों से पढ़ा था जो मैंने उससे। तो जो ऑथर थे उन्होंने कुछ किताबें पढ़ी थी किसके बारे में, ट्रैवलर्स के बारे में, कि कुछ लोगों ने होर नाम की प्लेस और माउंट कैलाश में ट्रैवल किया था। तो उनकी किताबें जब उन्होंने पढ़ी तो उनको इतना अच्छा दिखा कि वाह सब कुछ कितना अच्छा था, वो बिल्कुल फैंसी वर्ल्ड में चले गए थे। लेकिन जब वो खुद ट्रैवल करके होर तक आया और उन्होंने इतनी गंदगी देखी और उन्होंने देखा कि यहाँ पे कितना रबिश है, कूड़ा है, तो इनका जो ये व्यू था वो बिल्कुल ऑपोजिट था उस व्यू से जो उन्होंने किताबें पढ़ के लिया था। Ekai Kawaguchi, a Japanese monk who had arrived there in 1900, was so moved by the sanctity of the lake that he burst into tears. तो वो बता रहे हैं किसके बारे में, एक एकाई कावागुची नाम का एक जापानीज मॉन्क था, यानी कि ये मॉन्क थे एक। तो इन्होंने क्या बताया, प्रीस्ट आप कह सकते हो उनको। तो इन्होंने क्या बताया कि 1900 में ये यहाँ पे लेक मानसरोवर तक आए थे और वो इतना मूव हो गए थे, यानी इतना इमोशनल हो गए थे वो लेक मानसरोवर को देख के, और उनकी सैंक्टिटी यानी उसकी प्योरिटी, उसकी क्लीनलीनेस, इतनी सफा, इतना साफ लेक देख के कि ही वॉज इन टीयर्स, वो रोने लग गए, इतने इमोशनल हो गए थे। A couple of years later, the hallowed waters had a similar effect on Sven Hedin, a Swede who wasn't prone to sentimental outbursts. Hallowed मतलब रिस्पेक्टेड। तो अब एक दूसरे एक इंसान के बारे में वो एग्जाम्पल देके बता रहे हैं और उनके एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं कि एक स्वीड यानी एक स्वीडन कंट्री से आया हुआ एक इंसान था जिसका नाम था स्वेन हेडिन। उसके भी यही सिमिलर एक्सपीरियंस था। वो इतने हैलोड, इतने respected water of lake Mansarovar पे जब आया था तो वो भी सालों पहले आया था और वो इतना देख के खुश हो गया था और इतना इमोशनल हो गया था कि वो भी रोने लगा, जबकि वो he wasn't prone to sentimental outburst, वो एक सेंटिमेंटल एक इमोशनल इंसान नहीं था। फिर भी उसने लेक मानसरोवर को जब देखा, उसकी प्योरिटी को फील किया, उसकी क्लीनलीनेस देखी, तो he was also in tears, वो भी रोने लग गया था। It was dark by the time we finally left again, and after 10:30 p.m. we drew up outside a guest house in Darchen for what turned out to be another troubled night. अब बहुत रात होने लगी थी, उन वो गाड़ी में ट्रैवल कर रहे थे और फाइनली वो लोग रात के साढ़े दस बजे एक गेस्ट हाउस पहुँचे। और कहाँ पहुँचे? डार्चिन नाम के इस टाउन पे। तो होर नाम की इस टाउन को ये लोग क्रॉस करके आ गए और कहाँ पहुँच गए? डार्चिन में पहुँच गए हैं, जो कि एक अलग ट्रबल्ड नाइट थी, यानी कि ये एक और गंदी सी जगह थी डार्चिन। और ये जो पूरी रात निकली इनकी डार्चिन में बहुत ट्रबल में, यानी बहुत मुसीबत में निकली। किसकी? ऑथर की।
Kicking around in the open air rubbish dump that passed for the town of Hor had set off my cold once more. Though if truth be told, it had never quite disappeared with my herbal tea. तो वो कह रहे हैं कि जो मैंने होर नाम की जगह में कॉफ़ी शॉप में बैठ के वो हर्बल टी पी थी, उससे भी मेरा कोल्ड नहीं गया था, थोड़ा सा कम हुआ था लेकिन गया नहीं था। लेकिन अब वापस से इतनी फिल्दी, इतनी गंदी जगह, इतनी धूल मिट्टी वाली होर जैसी जगह को मैंने क्रॉस किया और फिर से एक डार्चिन नाम की डस्ट वाली गंदी जगह में आ गया हूँ, तो मेरा कोल्ड अप वापस से उठ गया है, वापस से मेरा तेज़ हो गया है सर्दी ज़ुकाम, और अब वापस से मैं, मेरा नाक बंद हो रहा है और मुझे ब्रीथ ले, ब्रीदिंग करने में मुझे डिस्कम्फर्ट हो रहा है, यानी कंफर्टेबल मैं फील नहीं कर रहा हूँ। One of my nostrils was blocked again and I, as I lay down to sleep, I wasn't convinced that the other would provide me with sufficient oxygen. Nostrils यानी कि एक नॉस्ट्रल आपका ये होता है और दूसरा ये होता है। तो वो कह रहे हैं कि मेरा एक नॉस्ट्रल, एक साइड का जो मेरा नोज था वो ब्लॉक हो गया था, यानी बंद हो गया था बिकॉज ऑफ कोल्ड, और जो दूसरे साइड का मेरा नॉस्ट्रल ओपन था वो वो मुझे सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं दे रहा था, यानी जितने मुझे ऑक्सीजन की ज़रूरत थी वो नहीं कर रहा था, क्योंकि ऑलरेडी वो लोग हाइट पे थे और वहाँ पे ऑक्सीजन की कमी होती है। तो इससे एक बहुत प्रॉब्लम हो रही थी ऑथर को। My watch told me I was at 4760 meters. It wasn't much higher than Rawu and there I had been gasping for oxygen several times every night. तो वो कह रहे हैं कि मेरी घड़ी में मैंने देखा फिर से कि मैं 4760 मीटर्स की हाइट पे हम लोग हैं। ये, ये हाइट उतनी ही है जितनी रावू में थी। रावू यानी जहाँ से उन्होंने अपनी जर्नी स्टार्ट की थी, तो जितनी रावू की हाइट थी उतनी यहाँ पे डार्चिन में भी हाइट है। तो वो कह रहे हैं कि वहाँ पर आई वाज गैस्पिंग यानी ब्रेथलेसनेस होती थी मुझे। ऑलरेडी जब मैं रावू में था, जब मेरे दोनों नॉस्ट्रल्स खुले हुए थे, मुझे ज़ुकाम नहीं था, कोल्ड नहीं था, तभी मैं गैस्प होता है ना, तभी मुझे सांस की कमी लगती थी और मुझे लगता था और ऑक्सीजन मुझे चाहिए। और अब जब मैं यहाँ उतनी हाइट में यहाँ पे आ गया हूँ और अब तो मेरा एक नॉस्ट्रल भी बंद है, तो मुझे सफिशेंट ऑक्सीजन नहीं मिल रही है और यहाँ पे मुझे दिक्कत हो रही है अब रात में। I had grown accustomed to these nocturnal disturbances by now, but they still scared me. Nocturnal यानी कि नाइट टाइम, क्योंकि जब आप रात में सोते हो और आपका नाक बंद होता है, आपको ज़ुकाम होता है, तो आपको प्रॉब्लम और बढ़ जाती है, क्योंकि सांस लेने में, ब्रीथ करने में प्रॉब्लम होती है। तो वो कह रहे हैं कि मैं अभी नॉक्टर्नल, ये जो नाइट टाइम में जो दिक्कत होती है कोल्ड की वजह से, उससे अकस्टम्ड हूँ, यानी अब फैमिलियर हो गया हूँ, मुझे आदत पड़ गई है। बट स्टिल ये जो हो रहा है इट स्केर्ड मी। उनको डर लगता था। उनको डर क्यों लगता था? क्योंकि उन्हें लगता था कहीं ऐसा ना हो कि मैं जब सो जाऊं और मुझे इतना ऑक्सीजन मिले ही ना और मेरी डेथ हो जाए, मैं मर ना जाऊं, तो इसलिए उनको डर लगता था।
Tired and hungry I started breathing through my mouth. अब वो थके भी हुए थे पूरे दिन की जर्नी करके, थोड़े भूखे भी थे, उन्होंने डिनर नहीं किया था, सिर्फ दिन में लंच में वो हॉट नूडल्स खाए थे टेंट में बैठ के और चाय पी थी। तो वो ये कह रहे हैं कि अभी भूखा भी हूँ, टायर्ड भी हूँ मैं बहुत ज़्यादा, और मुझे ब्रीदिंग करने में भी प्रॉब्लम हो रही, तो अब मैं नाक से तो कर नहीं पा रहा हूँ, तो I am breathing through my mouth. वो अपने मुँह से सांस ले रहे हैं। After a while, I switched to single nostril power, which seemed to be admitting enough oxygen, but just as I was drifting off, I woke up abruptly. Something was wrong. फिर उन्होंने क्या सोचा कि एक ही नॉस्ट्रल से, एक साइड के ही नोज से मैं सांस लेता हूँ और सोने की कोशिश करता हूँ। और जैसे ही मैं ड्रिफ्ट ऑफ हो रहा था, यानी कि जैसे कि जैसे ही मैं सो, सोने ही वाला था, सडनली एब्रप्टली मैं एकदम अचानक से उठ गया। समथिंग वाज रॉन्ग, कुछ तो गलत हो रहा है, उनको ऐसा लग रहा था कुछ अजीब हो रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे ऑथर को क्या हो रहा था, यहाँ पे ऑथर को डर लग रहा था, उन्हें बार बार ये डर लग रहा था कि ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से कहीं मेरी डेथ ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए कि मैं सो तो जाऊँ थोड़ी सी सांस ले लेके और suddenly in the mid of the night में ऑक्सीजन की कमी हो जाए और मैं डेथ हो जाऊँ, मे-, मेरी और मेरी डेथ हो जाए। तो उनको बार बार डर लग रहा था, जिसकी वजह से उनकी नींद बार बार झटके से एब्रप्टली खुल रही थी। My chest felt strangely heavy and I sat up. A movement that cleared my nasal passages almost instantly and I relieved the feeling in my chest. Curious, I thought. तो अब जो ऑथर है उनका चेस्ट बहुत हैवी हो रहा था क्योंकि उन्हें घबराहट हो रही थी, एक साइड की नॉस्ट्रल बंद थी, कोल्ड हो रहा था उनको, तो उनको घबराहट हो रही थी। तो वो लेटे हुए थे पहले और अब वो उठ के बैठ गए। और जैसे ही वो उठ के बैठे अपने बेड पे तो उनका जो नास, नास, जो नासल पैसेजेस है, पूरा जो नाक का रास्ता है अंदर, वो खुल गया और सडनली उनको सही लगने लगे क्योंकि वो दोनों नॉस्ट्रल से ब्रीथ कर पा रहे थे। क्यूरियस आई थॉट, उन्होंने सोचा अरे ऐसे कैसे हो गया कि मैं लेटा हुआ था पहले, सांस नहीं ले पा रहा था, और जब मैं उठ के बैठ गया हूँ तो मेरे नॉस्ट्रल के जो पैसेजेस हैं वो खुल गए हैं और अब मैं ईजीली कंफर्टेबली ब्रीथ कर पा रहा हूँ। I lay back down and tried again, same result. I was on the point of disappearing into the land of Nod when something told me not to. तो उन्होंने फिर से वो लेटे और फिर से ही सेम रिजल्ट हुआ, जैसे ही वो लेटे फिर से उनकी नॉस्ट्रल बंद हो गई और वो ब्रीथ करना मुश्किल हो गया था उनका। वो एक लैंड ऑफ नॉड में जा रहे थे, यानी स्टेट ऑफ स्लीप, एक ऐसी, एक ऐसा पॉइंट जब वो लिटरली ऑलमोस्ट आँख खोल के सो रहे थे लिटरली। तो वो लैंड ऑफ नॉड माने स्लीप की सिचुएशन में पहुँच चुके थे। When something told me not to, और फिर से उन्हें लगा कि नहीं सोना नहीं चाहिए और वो उठ के बैठ गए। अगेन उनको वो डर लग रहा था कि कहीं मेरी डेथ ना हो जाए इनसफिशिएंट ऑक्सीजन की वजह से। It must have been those emergency electrical impulses again, but this was not the same as on previous occasions. This time I wasn't gasping for breath, I was simply not allowed to go to sleep.
तो इम्पल्सेस यानी सिग्नल्स, वो सिग्नल्स जो आपके ब्रेन आपको देता है। तो वो ये कह रहे हैं कि इस बार ऐसा लग रहा था कि कोई इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स या इम्पल्सेस मुझे मिल रहे हैं और मुझे वो सोने नहीं दे रहे। इस बार मैं गैस्पिंग नहीं कर रहा हूँ, यानी सांस के लिए परेशान नहीं हो रहा हूँ कि मुझे सांस आए, मैं ब्रीथ कर पाऊँ, मुझे कंफर्टेबल लगे, ऐसा नहीं था। अब तो मुझे थोड़ा कंफर्टेबल भी लग रहा था, लेकिन मेरे दिमाग के जो इम्पल्सेस है, सिग्नल्स है, वो मुझे बार बार सिग्नल दे रहा है कि सोना नहीं है, सोना नहीं है। तो एग्जैक्टली उनको वो डर लग रहा था कि नींद नहीं करनी, कहीं मेरी डेथ ना हो जाए ऑक्सीजन की कमी से। Sitting up once more immediately made me feel better. I could breathe freely and my chest felt fine. तो फिर से वो लेट, लेटे हुए थे और वो उठ गए और फिर से उनका नाक खुल गया और वो कंफर्टेबली ब्रीथ कर पा रहे थे। But as soon as I lay down, my sinuses filled and my chest was odd. फिर वो वापस लेटे, फिर से उनका नासल पैसेज जो था वो भर गया और अगेन क्या हुआ, वो नहीं सो पाए क्योंकि उनको ब्रीथ नहीं मिल रही थी। I tried propping myself. Propping यानी to hold up upright against the wall, but now I couldn't manage to relax enough to drop, drop off, यानी to go to sleep. तो उन्होंने सोचा कि काम करता हूँ, मैं अपनी पीठ आराम से दीवार पे टेका लेता हूँ। तो जब उन्होंने, तो उससे शायद मुझे नींद आ जाए, तो दीवार पे उन्होंने अपनी बैक को रेस्ट दे दी। लेकिन इससे क्या हुआ, उससे उनके, उनके नेसल पैसेजेस तो खुल गए, लेकिन वो ड्रॉप ऑफ नहीं हो पा रहे थे, यानी कि उनको नींद नहीं आ रही थी, बहुत अनकंफर्टेबल लग रहा था उनको। I couldn't put my finger on the reason, but I was afraid to go to sleep. I couldn't put my finger on the reason का क्या मतलब है, यानी मुझे सही रीज़न समझ में नहीं आ रहा था कि क्या रीज़न है मेरी इस प्रॉब्लम का, लेकिन फिर भी मैं सो नहीं पा रहा था क्योंकि मुझे अफ्रेड था मैं, क्योंकि मुझे बहुत डर लग रहा था। A little voice inside me was saying that if I did, I might never wake up again. So I stayed awake all night. तो उनके अंदर से, अंदर से उन्हें आवाज़ आ रही थी कि अगर मैं सोया तो शायद मैं लाइफ में कभी भी ना उठूं, क्योंकि उन्हें डर लग रहा था इनसफिशिएंट ऑक्सीजन की वजह से उनकी डेथ ना हो जाए। तो इसलिए वो डर के मारे सोए नहीं, पूरी रात भर जागे ही रहे वो। Satan took me to the Darchen Medical College the following morning. The medical college at Darchen was new and looked like a monastery from the outside with a very solid door that led into the large courtyard. तो मॉनेस्ट्री क्या है? मॉनेस्ट्री मतलब एक ऐसी जगह जहाँ पे मॉन्क्स रहते हैं, जहाँ पे प्रीस्ट रहते हैं, वहाँ पे रिलीजियस यानी कि उनके धर्म के काम होते हैं। तो सेटन अगले दिन सुबह को ऑथर को मेडिकल कॉलेज ले गया उनकी तबीयत दिखाने के लिए, और उन्होंने बताया कि जो मेडिकल कॉलेज था डाचन में वो कैसा लग रहा था, एक मॉनेस्ट्री जैसा, ऐसा लग रहा था कि वहाँ पे मॉन्क्स रहते हैं और वहाँ पे कोई रिलीजियस काम होते हैं।
और जैसे ही वो उस, उस मेडिकल कॉलेज के डोर से एंटर करे, वो कहाँ पहुँच गए? एक बड़े से कोर्ट यार्ड, जैसे बड़े से वरांडा टाइप में पहुँच गए। We found the consulting room which was dark and cold and occupied by a Tibetan doctor who wore none of the paraphernalia that I had been expecting. तो वो कह रहे थे कि हम कंसल्टिंग रूम में पहुँचे, यानी उस रूम में जहाँ पर डॉक्टर बैठे थे, जिनको हम कंसल्ट कर सकते थे, जिनको हम पूछ सकते थे कि हमारी तबीयत ख़राब का क्या रीज़न है। तो वो कैसा रूम था? वो बहुत डार्क सा रूम था, कोल्ड सा रूम था। और जैसा उन्होंने एक्सपेक्ट किया था कि जो टिबेटन डॉक्टर है वो भाई पहनेगा ऐसे लैब कोट होगा, कोई कुछ मास्क होगा, कुछ भी इस टाइप की चीज़ें जैसे डॉक्टर्स रहते हैं, वैसा उन्होंने सोचा था, वैसा जैसा उन्होंने एक्सपेक्ट किया था वैसा कुछ नहीं था। पैराफर्नेलिया मतलब मिसलेनियस आर्टिकल्स, वो सारी चीज़ें जो उन्होंने एक्सपेक्ट करी थी कि एक डॉक्टर पहनता है, वैसा कुछ नहीं पहना था उस टिबेटन डॉक्टर ने। No white coat, he looked like any other Tibetan with a thick pullover and a woolly hat. वो तो एक नॉर्मल टिबेटन ही दिख रहा था, वहीं शहर का नॉर्मल कोई इंसान ही दिख रहा था जिसने थिक बहुत मोटा सा कोट पहना हुआ था और एक वुलन, एक वुल की, वुल की बनी हुई एक हैट पहनी हुई थी। तो वो डॉक्टर तो दिख ही नहीं रहा था कहीं से। When I explained my sleepless symptoms and my sudden aversion to lying down, he shot me a few questions while I was feeling the, while he was feeling the veins in my wrist. Aversion यानी कि डिसलाइक फॉर समथिंग। तो जैसे ही ऑथर ने उनको अपना एवर्जन बताया कि वो उनको पसंद नहीं आ रहा था सोना और कैसे उनकी प्रॉब्लम पूरी रात भर उन्होंने परेशानी फेस करी, तो उन्होंने कुछ क्वेश्चंस उससे पूछे और जब तक वो कुछ क्वेश्चंस उनसे पूछ रहे थे वो उनकी नर्व यानी पल्स जो यहाँ पे होती वेन्स होती है उसको चेक कर रहे थे। It's a cold, he said finally through Satan. A cold and the effects of altitude. Altitude यानी कि हाइट। तो डॉक्टर ने बोला कुछ नहीं, आपको सिर्फ कोल्ड हो गया, और क्यों हुआ है? क्योंकि आप ऑल्टीट्यूड पे बहुत हाइट पे हो, इस वजह से आपको सर्दी जुकाम हो गया है। I give you something for it, और मैं आपको उसके लिए कुछ दवाई दे दूंगा। I asked him if he thought I had recovered enough to be able to do the kora. Oh yes, he said, you'll be fine. तो ऑथर ने डॉक्टर से पूछा कि मैं इतना ठीक तो हो जाऊंगा ना कि मैं कोरा जब कर लूँ जाके अपना। तो उन्होंने बोला हाँ हाँ डोंट वरी, आप तो ठीक हो जाओगे आराम से, और आप आराम से यू विल बी फाइन, आप कर लोगे अपना kora. I walked out of the medical college clutching a brown envelope stuffed with 15 screws of paper. अब वो उस मेडिकल, मेडिकल कॉलेज से बाहर निकले और क्लच यानी कि उन्होंने हाथ में क्या होल्ड करके रखा था, एक ब्राउन कलर का एनवेलप। जैसे हम डॉक्टर के यहाँ से आते हैं तो हमें दवाइयाँ मिलती हैं, एंड क्या थी उसमें, 15 स्क्रूज, स्क्रूज ऑफ पेपर, यानी कि वो पुड़ियाएँ बनी हुई थी उसमें जिसमें उनकी दवाइयाँ थी। I had a 5 day course of Tibetan medicine which I started right away. तो उनको 5 दिन का मेडिसिन का कोर्स दिया था डॉक्टर ने, जो उन्होंने उस दिन से ही शुरू कर दिया था।
I opened a, and I opened an after breakfast package and found it contained a brown powder that I had to take with hot water. तो ब्रेकफास्ट खा खाने के बाद उन्होंने अपना ब्रेकफास्ट के बाद वाली जो वो पुड़िया थी, वो जो स्क्रू ऑफ पेपर था, उसको खोला और देखा कि उसमें ब्राउन कलर का पाउडर है जो उनको हॉट वाटर में मिक्स करके पीना था। It tasted just like cinnamon, और उसका टेस्ट किस किस जैसा था? सिनेमम जैसा, यानी कि दालचीनी, which you can see in the picture. दालचीनी ऐसे लॉन्ग स्टिक जैसी होती है जो हम हम लोग किचन में खाने में यूज़ करते हैं। तो ये एग्जैक्टली उसके जैसा ही टेस्ट लग रहा था उस ब्राउन पाउडर और वाटर का। The contents of the lunch time and bed time packages were less obviously identifiable. तो वो कह रहे थे फिर मैंने देखा कि लंच के बाद खाने वाली जो दवाइयाँ थी और बेड टाइम यानी डिनर के बाद खाने वाली जो दवाइयाँ थी वो आइडेंटिफिएबल नहीं थी। आइडेंटिफिएबल नहीं थी का मतलब ये होता है यानी कि दोनों में कोई डिफरेंस ही नहीं लग रहा था, दोनों सेम सेम दिख रही थी। Both contain small spherical brown pellets, और दोनों में क्या था, छोटे छोटे गोल गोल ऐसे पेलेट्स थे। पेलेट्स यानी शॉर्ट्स, यानी कि ऐसे छोटी छोटी गोलियां ऐसे इस तरीके की। They look suspiciously like sheep dung but of course I I took them. तो यहाँ पे ह्यूमर की बात है, हंसी की बात है कि यहाँ पे ऑथर कहते हैं कि वो किस जैसे लग रही थी, शीप डंग, यानी शीप का जो सॉलिड वेस्ट होता है उसके जैसे लग रही थी दवाइयाँ। बट अब मुझे तो लेना ही था क्योंकि मुझे अपनी तबीयत ठीक करनी थी। That night after my first full day's course, I slept very soundly like a log, not a dead man. तो उन्होंने बोला जब मैंने अपने पूरे दिन का ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर के बाद के जो भी पूरे दिन का मेडिकल का जो मेडिसिन का जो कोर्स था जो मैंने लिया था वो खाने के बाद उस रात को मैं बहुत अच्छे से कंफर्टेबली सोया, लाइक अ लॉग। लॉग है ना लकड़ी का पीस जैसे एक जगह सोया रहता है और हिलता नहीं बिल्कुल, एग्जैक्टली उतनी साउंडली वो स्लीप करते रहा और उठा नहीं, एक डेड मैन, एक मरे हुए इंसान की तरह नहीं सोया, लॉग की तरह वो सोया। Once he saw that I was going to live, Satan left me to return to Lhasa. जैसे ही सेटन उनके गाइड ने देखा कि ये मरेगा नहीं, यानी ही विल नॉट डाई, कौन ऑथर, क्योंकि इसकी तबीयत थोड़ी ठीक हो गई है, वो कहाँ चले गए वापस, लहासा नाम के शहर चले गए जो कि टिबेट का कैपिटल है। As a Buddhist, he told me he knew that it didn't really matter if I passed away, but he thought I would be a bad for, it would be bad for business. तो क्योंकि सेटन कौन था, एक बुद्धिस्ट था और उसकी जो रिलीजियस बातें थी वो बुद्धिस्ट जैसी थी, और उसने सेटन से क्या बोला, उसने सेटन ने ऑथर से क्या बोला कि मुझे शायद कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इफ़ यू पास अगर अगर आप मर भी जाओगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। रीज़न बिहाइंड, क्योंकि everyone everyone has to die one day, सबको इस दुनिया से जाना है, तो उसकी वैसी थिंकिंग थी, वैसे थॉट्स थे उसके, तो ये सोच के उसको कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता कि अगर मैं मर जाता, कौन, ऑथर। और इसलिए उस, उसने जब देखा कि अब अब ऑथर की तबीयत थोड़ी सी ठीक है तो वो लहासा चले गया, क्योंकि उनको लगा कि अब उसके बिजनेस के लिए बैड होगा, क्योंकि वो एक टूरिस्ट गाइड है, उसको दूसरे टूरिस्ट को भी लाना है और अपनी इनकम बढ़ानी है।
Darchen didn't look so horrible after a good night sleep. अब उन्होंने एक दिन अच्छे से सो लिया रात को। अब डार्चन अब उनको इतना बुरा नहीं लग रहा था जितना पहले लग रहा था, क्योंकि अब उनकी हेल्थ थोड़ी सी ठीक थी। It was still dusty, partially derelict and punctuated by heaps of rubble and refuse. But the sun shone brilliantly in a clear blue sky. तो अब वो ये बोल रहे हैं कि डेरिलिक्ट यानी कि रुइंड और हीप्स यानी लोड्स। तो वो कह रहे थे कि पर अभी भी डस्ट था, बहुत सारा कचरे का हीप्स यानी कि कूड़ा कचरा वहाँ बहुत सारा पड़ा हुआ था। सन अभी भी बहुत अच्छे से ब्राइटली शाइन कर रहा था स्काई में, ब्लू कलर के स्काई में। And the outlook across the plain to the south gave me a vision of Himalayas. तो अब साउथ की तरफ से जब उन्होंने थोड़ा देखा उस डायरेक्शन में तो उनको हिमालयस का लुक दिखा, यानी थोड़े हिमालय के जो माउंटेन्स थे उनको वो दिखे। Commanded by a huge snow capped mountain Gurla Mandhata with just a wisp of cloud suspended over its summit. तो उनको अब क्या दिखा, उनको साथ में क्या दिखा, गुरला मंधाता नाम का एक बड़ा सा एक और माउंटेन दिखा जिसकी चोटी यानी जिसका समिट, जिसका जो पीक था वो बिल्कुल स्नो कैप था यानी बर्फ से ढका हुआ था। विस्प यानी स्मॉल अमाउंट ऑफ समथिंग, तो उनको ये बिल्कुल क्लियरली नहीं दिखा माउंटेन, विस्प यानी ज़रा सा दूर से उनको दिखा। The town had a couple of rudimentary general stores selling Chinese cigarettes, soap and other basic provision, as well as the usual strings of prayer flags. तो रूडिमेंट्री का मतलब क्या होता है? रूडिमेंट्री यानी कि बेसिक या प्राइमरी। तो उन्होंने थोड़ा टाउन घूमने गए और उन्होंने देखा कि टाउन में क्या था, एक रूडिमेंट्री यानी कि बेसिक जनरल स्टोर्स, छोटी-छोटी दुकानें लगी थी जो क्या बेच रही थी, वहाँ पे सिगरेट्स बिक, बिक रही थी, सोप था और अदर बेसिक चीज़ें, कुछ प्रेयर फ्लैग्स जो कि उनके, अ, रिलीजन का, उनके ट्रेडिशन का, उनके कल्चर के जो पार्ट्स होते हैं जैसे फ्लैग्स वगैरह, वो सब उस जगह पे बिक रहे थे, उस जगह पे सेल हो रहे थे उन छोटी-छोटी दुकानों पे। In front of one, men gathered in the afternoon for a game of pool, the battered table looking supremely incongruous in the open air, while nearby women washed their long hair in the icy water of the narrow brook that babbled down past my guest house. अब इनकॉन्ग्रुएंस यानी कि स्ट्रेंज, तो यहाँ पे ऑथर बोल रहे हैं कि एक जनरल स्टोर, एक छोटी सी जो दुकान लगी थी, उसके बाहर मेन गैदर करके बहुत सारे आदमी इकट्ठा होके खड़े हो गए थे और क्या खेल रहे थे, पूल। और जो पूल टेबल था, जो खुली हवा में वो लोग पूल खेल रहे थे, तो ये बहुत ही इनकॉन्ग्रुएंस, बहुत ही स्ट्रेंज लगा, यानी इनकॉन्ग्रुअस लगा ऑथर को कि खुली हवा में बिल्कुल ओपनली दुकान के बाहर ही वो लोग वहीं पे क्या कर रहे हैं, वो लोग पूल टेबल पे खेल रहे हैं। और जो विमेन थी वो पास ही में एक स्ट्रीम, एक छोटी सी रिवर थी, उसी के पास में ब्रुक थी वहाँ पे, वहीं पे पास में और अपने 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 लॉन्ग हेयर वहीं पे वॉश करने लगी थी, जिसके बैबल्ड यानी कि साउंड ऑफ गशिंग वाटर, जो पानी की जो उनकी आवाज़ थी, ब्रुक में से जो आवाज़ आ रही थी वो उनके गेस्ट हाउस में से ऑथर को आती थी। तो ये सब देख के ऑथर को बहुत, ऑथर को बहुत अजीब लगा, बहुत स्ट्रेंज लगा।
Darchen felt relaxed and unhurried, but for me it came with a significant drawback. अब डार्चन नाम का जो शहर था वो बहुत ही रिलैक्स था, बहुत शांत सा शहर था और अनहरिड था, यानी लोग यहाँ पे जल्दबाजी नहीं कर रहे हैं किसी चीज़ की, सब कुछ नॉर्मल आराम से चल रहा है। बट ये चीज़ मेरे लिए बहुत ड्रॉबैक हुई, यानी ऑथर के लिए ड्रॉबैक हुई, यानी कि उनके लिए एक डिसएडवांटेज हुआ। देयर वर नो पिलग्रिम्स, उस जगह पे पिलग्रिम्स थे ही नहीं। पिलग्रिम्स यानी कि तीर्थ यात्री। बहुत सारे लोग ऑब्वियसली माउंट कैलाश जाते ही हैं तीर्थ करने के लिए, पिलग्रिमेज के लिए। तो वो कह रहे थे वहाँ पे पिलग्रिम्स तो थे ही नहीं, कोई यात्री तो थे ही नहीं जो कोरा करने के लिए जा रहे थे। I had been told that at the height of the pilgrimage season, the town was bustling with visitors. तो यहाँ पे ऑथर बता रहे हैं कि मुझे ऐसा बताया गया था कि जब, अ, पिलग्रिम का सीज़न होता है, यानी कि जब दर्शन करने का या वो जो चक्कर लगाने का सीज़न होता है, उस टाइम पे जो पूरा शहर है बहुत ज़्यादा बसलिंग होता है, भीड़ भड़क्का होता है, क्राउड होता है और बहुत सारे विजिटर्स यानी यात्री यहाँ पर आते हैं। और मैं किस टाइम चले गया था, मैं ऑफ सीज़न चले गया था, जिस टाइम वहाँ पे टूरिस्ट ज़्यादा नहीं होते, तो ये उनके लिए एक डिसएडवांटेज था। Many brought their own accommodation, enlarging the settlement around its edges as they set up their tents with a spilled down on the plain. Accommodation यानी कि रहने की जगह। तो वो बता रहे हैं कि जब बहुत ज़्यादा सीज़न का टाइम होता है, बहुत सारे पिलग्रिम्स यानी यात्री उस जगह पे आते हैं, तो शहर में ज़्यादा होटल्स हैं नहीं, ज़्यादा रहने की जगहें होती नहीं थी, तो लोग अपना अकोमोडेशन यानी अपने टेंट्स खुद ही अपने साथ लेके आते थे और जो भी उनको जगह मिलती थी, जिन प्लेन्स पे उनको जगह मिलती थी, वो अपने टेंट्स इस तरीके से वहाँ पे सेट कर देते थे। I timed my arrival for the beginning of the season, but it seemed I was too early. तो वो कह रहे हैं कि मैं बहुत जल्दी आ गया हूँ, अभी सीज़न शुरुआत हुआ ही है और मैं बहुत उससे ही पहले आ गया हूँ आई गेस। तो वो कह रहे थे कि यहाँ पे ज़्यादा पिलग्रिम्स, यहाँ पे ज़्यादा यात्री, मुझे कोई टूरिस्ट या विजिटर्स दिख ही नहीं रहे। One afternoon I sat pondering my options over a glass of tea in Darchen's only cafe. तो पॉन्डरिंग यानी कि थिंकिंग। तो एक दिन वो डार्चन में भी एक छोटा सा एक ही कैफ़े था, पूरे डार्चन में एक ही कॉफ़ी शॉप थी, वो वहाँ पे गए और वहाँ पे क्या पी रहे थे, वो चाय पी रहे थे और सोच रहे थे अपने ऑप्शंस। ऑप्शंस यानी कौन से ऑप्शंस, वो सारे तरीके जिससे वो क्या कर पाए, कोरा कर पाए। क्यों? क्योंकि अब डैनियल उनका फ्रेंड तो पहले ही चले गया था और स्टेटन जो कि उनका गाइड था वो भी चले गया। ऑल्सो उनको वहाँ पे कोई दूसरे यात्री भी नहीं दिख रहे क्योंकि वो ऑफ सीजन में वहाँ पे चले गए। और इनका, उनका बिल्कुल मन नहीं था कि वो अकेले अपना कोरा करें, उनका मन था कि वो किसी के साथ जाएं और अपना कोरा कंप्लीट करें। तो उनको इस तरीके से उनका डिज़ायर थी। तो वो क्या अपने ऑप्शन सोच रहे थे कि मैं क्या करूं, मैं कैसे करूं, मुझे कोई दूसरे यात्री भी नहीं दिख रहे कि जिनके साथ मैं कोरा करने के लिए निकल जाऊं। तो वो चाय पीते पीते सोच रहे थे अपने ऑप्शंस।
After a little consideration, I concluded they were severely limited. Clearly, I hadn't made much progress with my self-help program on positive thinking. तो बहुत देर सोचने के बाद उनको ये पता चला कि कोई मेरे जो ऑप्शंस हैं बहुत लिमिटेड हैं, बट यही ऑप्शन होगा कि मैं अकेले ही चले जाऊँ या शायद कोई दूसरा गाइड देखूँ, और ऊपर गाइड देखने में भी बहुत दिन लग जाएंगे, तो ऑप्शंस मेरे पास ज़्यादा नहीं थे। ऑल्सो उनका सेल्फ हेल्प प्रोग्राम, यानी कि वो एक सेल्फ हेल्प प्रोग्राम करते थे जो पॉजिटिव थिंकिंग पे था, और सोचते थे कि मैं हमेशा पॉजिटिव रहूँगा, हमेशा अच्छा सोचूंगा, कभी नेगेटिव नहीं सोचूंगा। तो वो कह रहे थे कि अब वो पॉजिटिव थिंकिंग वाली चीज़ भी ना मेरे साथ काम नहीं आ रही थी, क्योंकि मुझे कोई ऑप्शंस नहीं मिल रहे थे अपना कोरा कंप्लीट करने के लिए। In my defense, it hadn't been easy with all my sleeping difficulties, but however I looked at it, I could only wait. तो वो कह रहे हैं कि इतना मुझे सोने में भी रात में आजकल फिर से डिफ़िकल्टी हो रही है, तो ऐसा करते हूँ मैं वेट कर लेता हूँ, मैं कुछ टाइम वेट कर लेता हूँ। The pilgrimage trail was well trodden. Well trodden का मतलब क्या होता है? Much frequently visited by travellers. तो ये ये जो पिलग्रिमेज की जो तीर्थ की जो जगह होती है, ये बहुत ज़्यादा विजिटर्स यहाँ पे आते हैं और आते ही रहेंगे। But I didn't fancy doing it alone. पर ऑथर को ये पिलग्रिमेज, ये अपनी तीर्थ यात्रा कोरा जो उनको करना था, ये अकेले नहीं करना था। The Kora was seasonal because parts of the route were liable to blockage by snow. तो वो ये बता रहे हैं कि जिन लोगों को कोरा करना है और जो कोरा करने का वहाँ जो सीज़न होता है कि जिस टाइम आप आ सकते हो वो सीजनल है, यानी साल के कुछ ही मंथ्स के लिए वो रास्ते खुले होते हैं। क्यों? क्योंकि ऑल टाइम वहाँ पे स्नो रहती है और रास्ते स्नो की वजह से ब्लॉक्ड रहते हैं, तो गाड़ियाँ आ जा नहीं सकती। तो एक सीज़न है कोरा करने का जब वहाँ पे स्नो नहीं होती। I had no idea whether or not the snow had cleared, but I wasn't encouraged by the chunks of dirty ice that still clung to the banks of uh, Darchin's Brook. तो वो ये सोच रहे हैं कि अगर मैं वापस भी जाऊं कि मैं चलो मैं अभी चले जाता हूँ, कभी सीज़न पे आ जाऊँगा मैं अपना कोरा करने के लिए, तो भी मैं रिलाई नहीं कर सकता क्योंकि वहाँ पे अभी भी बहुत सारा स्नो का ब्लॉकेज और डर्टी आइज़ और डार्चिन की जो ब्रुक थी वो जो आ, क्योंकि वो डार्चिन में जो ब्रुक देख रहे थे, एक छोटी सी नदी देख रहे थे, वहाँ देख रहे थे कि अभी भी स्नो के बड़े बड़े पीसेस उधर रॉक्स पे हंग थे, यानी कि लटक रहे थे। That means वो अभी उन रास्तों पे भी होंगे, यानी बर्फ़ वहाँ से भी क्लियर नहीं हुई होगी, तो वापस जाने का भी ऑप्शन उनके पास नहीं था। Since Satan had left, Satan उनका गाइड अब उनको छोड़ के जा चुका था। I hadn't come across anyone in Darchen with enough English to answer even this most basic question. तो अभी तक उनका किसी एक ऐसे इंसान से मुलाकात या मीटिंग नहीं हुई है डार्चिन में जिनको एटलीस्ट इतनी इंग्लिश तो आ जाए जो उनके बेसिक क्वेश्चंस का आंसर कर ले। उनका गाइड तो था नहीं, तो वो बहुत डिफ़िकल्टी फेस कर रहे थे वहाँ के लोगों से कम्युनिकेट करने में भी।
Until that is I met Norbu. The cafe was small, dark and cavernous with a long metal stove that ran down the middle. तो अब उस कैफ़े में जहाँ पे वो बैठ के अपनी टी पी रहे थे, वहीं बैठे बैठे वो किससे मिले? नोरबू। नोरबू नाम के एक इंसान से वहाँ पे मिले। फिर वो उस कैफ़े का डिस्क्रिप्शन बता रहे हैं कि कैफ़े कैसे दिख रहा था। तो कैफ़े बहुत छोटा सा था, डार्क यानी अंधेरा था वहाँ पे बहुत, और कैवर्नस था। कैवर्नस यानी वास्ट, यानी कि अंधेरा था और ऊपर से ऐसे थोड़ा बड़ा बड़ा टाइप का था और इस तरीके और लेंथ में थोड़ा बड़ा था, विड्थ में कम था। With a long metal stove that ran down the middle, और एक मेटल स्टोव रखा हुआ था वहाँ पे जो बीच में रखा था कैफ़े के। द वॉल्स एंड सीलिंग्स, जो दीवारें और जो छत थी कैफ़े की, were wreathed in sheets of multi coloured plastic. Wreathed यानी कि ट्विस्टेड, वहाँ पे बहुत सारी शीट्स लगी थी जो मल्टी कलर की, अलग अलग कलर्स की थी और प्लास्टिक की सब वो शीट्स थी ऑफ द स्ट्रिप्ड वैरायटी। और वो जो शीट्स थी उसमें स्ट्रिप ऐसे लंबी लंबी लकीरें लगी हुई थी अलग अलग कलर की, और कौन से कलर से? ब्रॉड ब्लू कलर था, रेड कलर था और वाइट कलर था। That is made into stout, stout यानी फर्म, यानी कि जो प्लास्टिक की शीट्स लगी थी दीवारों पे और सीलिंग पे बहुत ही फर्म थी, बहुत हार्ड थी। Voluminous shopping bag sold over China and in many other countries of Asia as well as Europe. तो ये जो जैसे पट्टे थे कलर के, जो ऐसे स्ट्राइप्स लगे हुए थे जैसे रेड, ब्लू, वाइट, इस तरीके के शॉपिंग बैग्स जो होते हैं ना, कहाँ पे एशिया की कुछ कंट्रीज़ में, चाइना में, यूरोप में वो बहुत चलते हैं। जो शॉपिंग बैग पे इस तरीके से ऐसे कलर्स इस तरीके लगे थे, तो वैसे ही उनकी वहाँ कैफ़े की सीलिंग्स और जो वॉल्स थी वहाँ पे गंदी सी ऐसी पेंटिंग लगी हुई थी। As such, plastic must rate as one of the China's most successful exports along with the Silk Road today. तो वो ये बता रहे हैं कि ये जो प्लास्टिक की शीट्स हैं ये तो वहाँ होना जा-, जाहिर सी ही बात थी, क्योंकि चाइना जो है वो प्लास्टिक का बहुत फेमस और बहुत इंपॉर्टेंट प्रोड्यूसर है और ऑल ओवर वर्ल्ड वो क्या करता है, ये प्लास्टिक को एक्सपोर्ट करता है। किसकी तरह? silk road की तरह। जैसे silk road से सिल्क एक्सपोर्ट किया जाता था वैसे ही प्लास्टिक भी एक्सपोर्ट करें, इसलिए यहाँ पे कई सारी चीज़ें प्लास्टिक की दिख रही हैं हमें। The cafe had a single window beside which I had taken up position so that I could see the pages of my notebook. तो वो कह रहा है कि पूरे कैफ़े में सिर्फ एक ही विंडो थी वहाँ पे और मैं वहीं पे जाके बैठ गया। क्यों? क्योंकि वहाँ से सनलाइट आ रही थी और वो एक बुक रीड कर रहे थे ऑथर, तो उनको क्लियरली सनलाइट से दिखे, क्योंकि उधर कमरे में तो बहुत ज़्यादा डार्कनेस थी। I had also brought a novel with me to help to pass the time. और ऑथर अपने साथ एक नॉवल भी लेके आ गए थे, यानी कि एक स्टोरी बुक लेके आ गए थे, ताकि उनको टाइम पास करने में ईजी रहे। Norbu saw my book when he came in and asked with a gesture if I could sit opposite at me in rickety table, rickety यानी अनस्टेबल। तो जब नोरबू ने देखा कि ऑथर एक नॉवल पढ़ रहे हैं, तो नॉवल देखते ही वो नोरबू उठ के ऑथर के पास आया और बोला कि excuse me, can I sit next to you, क्या मैं आपके साथ यहाँ बैठ सकता हूँ आपके टेबल पे? और वो टेबल कैसी थी? अनस्टेबल, हिल डुल रही थी बहुत, क्योंकि वो कैफ़े बहुत अच्छी कंडीशन में नहीं था। You English, he inquired after he ordered tea. तो ऑथर ने ऑब्वियसली इसको बोला कि हाँ बैठ जाओ, सिट डाउन। तो उसने, नोरबू ने ऑथर से पूछा यू इंग्लिश, मतलब तुम्हें इंग्लिश आती है? और उसने एक टी ऑर्डर करी और उसके बाद ये चीज़ ऑथर से उसने पूछी, यानी दोनों साथ बैठ के बातें कर रहे थे और चाय भी पी रहे थे। I told him I was and we struck up a conversation. तो ऑथर ने बोला हाँ हाँ मुझे इंग्लिश आती है, और दोनों ने कॉन्वर्जेशन स्ट्रक अप कर दिया, यानी कि बातचीत करना स्टार्ट कर दी। I didn't think he was from those parts because he was wearing a windcheater and metal rimmed spectacles of western style. तो ऑथर कह रहे हैं कि वो जो नोरबू नाम का लड़का था, मुझे नहीं लगता वो टिबेट चाइना किसी एरिया में से था, क्योंकि उसने एक विंड शीटर पहना हुआ था जो वेस्टर्न कंट्रीज़ में पहनते हैं, और एक स्पेक्टिकल्स पहने थे, स्पेक्टिकल्स विथ मेटल रिम, यानी कि जो चश्मे थे उसके साइड में मेटल लगा हुआ था, जो वेस्टर्न स्टाइल में लोग बहुत पहनते हैं। He was Tibetan, वो था तो टिबेटन, कौन? Norbu. He told me but worked in Beijing at the Chinese Academy of Social Sciences in the Institute of Ethnic Literature. तो उसने बोला मैं टिबेटन हूँ और मैं कहाँ काम करता हूँ? मैं बीजिंग में चाइनीज़ अकेडमी में काम, अपना काम करता हूँ, और कहाँ? इंस्टीट्यूट ऑफ एथनिक लिटरेचर में मैं काम करता हूँ। तो वो टिबेटन ही था और वो चाइना में ही काम करता था, लेकिन वो जो लग कैसा रहा था वेस्टर्न कल्चर का, क्योंकि उसने विंड शीटर पहना था, वो मेटल रिम्ड ग्लासेस पहने थे उसने, लेकिन उसको इंग्लिश आ रही थी। I assumed he was some sort of of field work. तो ऑथर ने अज्यूम किया, यानी अनुमान लगाया कि वो यहाँ पे शायद कोई फील्ड वर्क करने आया, यानी कि अपने जॉब रिलेटेड कोई काम करने आया। Yes and no, he said, I have come to do the kora. My heart jumped. तो जैसे ही ऑथर ने उससे पूछा कि ऑथर को लगा कि पूछा कि तुम क्या करने आए हो यहाँ, तो उसने बताया मैं फील्ड वर्क करने आया हूँ शायद। तो वो बोलता है येस एंड नो, हाँ भी ना भी, मैं अपना फील्ड वर्क समझो करने भी आया हूँ, नहीं भी करने हूँ, मैं तो आया हूँ कोरा करने। और जैसे ही ऑथर ने ये सुना, माय हार्ट जंप, मतलब समझो उनका दिल बागबान हो गया, क्योंकि वो किसी को ऑलरेडी ढूंढ रहे थे कि जिनके साथ वो अपना कोरा कंप्लीट कर लें, और फाइनली वो इंसान खुद चल के उनके टेबल तक आ गया है।
Norbu had been writing academic papers about the Kailash Kora and its importance in the various works of Buddhist literature for many years. He told me. तो नोरबू ने ऑथर को बताया कि वो कुछ रिसर्च पेपर्स, कुछ एकेडमिक पेपर्स लिख रहा है कैलाश के कोरा, कैलाश पर्वत पे जो कोरा होता है उसके बारे में, और उसकी क्या इंपॉर्टेंस है बुद्धिस्ट लिटरेचर में, और कई साल से वो उस चीज़ पे रिसर्च कर रहा है। But he had never done it himself. लेकिन नोरबू ने खुद कभी कोरा नहीं किया। तो ये सब चीज़ें नोरबू ने किसको बताई? ऑथर को। ओके, इस पिक्चर में अगर हम देखें तो ये जो है ये हमारा कैलाश पर्वत है, यानी कि माउंट कैलाश है। और ये जो रेड लाइन आपको दिख रही है यहाँ से, जो ऐसे आ रही है, ऐसे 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 ऐसे, ये रेड लाइन ये जो है ना, ये अलग अलग रूट्स हैं, यानी ये माउंट कैलाश है और इसके आसपास जो चक्कर लगाना है इसी को हम कोरा कहते हैं। इन रूट्स, ये मैप में आपको रूट्स दिए हुए हैं, जिन रूट से आप कैलाश पर्वत के चक्कर लगा के अपना कोरा, अपनी रिलीजियस प्रैक्टिस कंप्लीट कर सकते हैं। When the time came for me to tell him what brought me to Darchen, his eyes lit up. और फिर ऑथर ने भी बताया उसको, नॉर्बू को, कि मैं यहाँ पे क्यों आया हूँ, तो उसकी आईज लिट अप, मतलब उसकी आंखें शाइन करने लगी, क्योंकि वो खुश हो गया कि चलो उसे भी कोई मिल गया जो उसके साथ ये कोरा कंप्लीट करे। We could be a team, he said excitedly. तो उसने क्या बोला, हम दोनों टीम हो सकते हैं, साथ में मिलके अपना कोरा कंप्लीट कर सकते हैं। Two academics who have escaped from the library. Perhaps my positive thinking strategy was working after all. तो ऑथर क्या सोच रहे हैं कि मेरी जो पॉजिटिव थिंकिंग की स्ट्रैटेजी थी कि अच्छा सोचो अच्छा होगा, अच्छा सोचो अच्छा होगा, वो अब काम कर रही थी, क्योंकि मेरे लिए, मेरे साथ अब अच्छा हो रहा था। और वो कह रहा था कि दो अकेडमिक्स जो लाइब्रेरी से भागे, यानी कि दो ऐसे लोग जो अब तक सिर्फ अपना काम कर रहे थे, अब लाइब्रेरी से अपने काम से बाहर निकल के फाइनली कोरा करेंगे। Perhaps, uh, my initial relief at meeting Norbu, who was also staying in the guest house, was tempered by the realization that he was almost as ill-equipped as I was for the pilgrimage. तो वो ये बोल रहे हैं ऑथर कि जो नोरबू था वो एग्जैक्टली मेरी तरह ही था और इल इक्विप्ड था, यानी उसे भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि ये कोरा करते कैसे हैं और किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है ऐसे करने के लिए। और ख़ुद भी वो भी गेस्ट हाउस में ही रह रहा था जैसे ऑथर रह रहे थे। He kept telling me how fat he was and how hard it was going to be. तो वो क्या कर रहा है, वो नोरबू जो है वो बता रहा है ऑथर को कि वो कितना फैट है, वो कितना मोटा है, उससे ये कोरा करना बहुत मुश्किल होगा, यानी इतना बड़ा चक्कर लगाना कैलाश पर्वत के लिए आसपास उसके लिए पॉसिबल नहीं, क्योंकि ये जो चक्कर लगाना था ये गाड़ी से नहीं लगाना था, ये एक अलग स्टाइल से लगता है, ये वॉक करके भी नहीं लगता है। ये कैसे लगता है ये अभी हम आगे स्टोरी में पढ़ेंगे। तो वो कह रहा है कि मेरे लिए ये जो कोरा करना है ना बहुत डिफिकल्ट है क्योंकि मैं मोटा हूँ।
Very high up, he kept reminding me, so tiresome to walk. Tiresome मतलब डल एंड बोरिंग, यानी जिसको करने में आप बहुत थकते हो और बोर भी होते हो। तो वो कह रहा है कि ये जो है ना बहुत ऊपर तक क्लाइंब करना पड़ता है कोरा करने के लिए और बहुत टायरसम, ये करने में थक भी जाते हैं। He wasn't really a practicing Buddhist, it transpired, but he had enthusiasm as he was of course Tibetan. Transpired मतलब लीक्ड इन्फॉर्मेशन। तो वो ये कह रहा है कि मैं जो हूँ वो, वो बता रहा है कि मैं एक प्रैक्टिसिंग बुद्धिस्ट नहीं हूँ, यानी मैं टिबेटन तो हूँ, यानी कि पर अपने बुद्धिस्ट धर्म को इतना ज़्यादा कुछ सीरियसली फॉलो नहीं करता हूँ। लेकिन उसके अंदर ये जो एंथुजियाज्म था कि ऑफकोर्स मुझे तो ये कोरा करना है, आई थिंक इसको देख के लग रहा था कि हाँ भाई ये कर लेगा, इसके पास थोड़ी बहुत तो इन्फॉर्मेशन होगी। Although I'd originally envisaged making the trek in the company of devout believers, on reflection, I decided that perhaps Norbu would turn out to be the ideal companion. Envisaged यानी कि प्रेडिक्टेड, अनुमान लगाना, डिवोट यानी कि डीप। तो वो ये कह रहा है, कौन ऑथर ये कह रहे हैं कि पहले तो मेरा प्लान ये था, पहले तो मैंने ये प्रेडिक्ट किया था कि मैं जो ट्रैकिंग है यानी कि जो माउंटेन क्लाइंबिंग है कैलाश पर्वत की और ये कोरा, ये मुझे किसी डिवोट यानी कि डिवोट बिलीवर यानी कि किसी पर्टिकुलर धार्मिक इंसान के साथ जो ये पर्टिकुलरली यात्रा करने आया उसके साथ करूँगा, ताकि मुझे वो सब इन्फॉर्मेशन भी दे कि कैसे कोरा होता है और इस प्लेस की क्या इंपॉर्टेंस है, वो सब मुझे इन्फॉर्मेशन भी साथ साथ देते चले। बट मैं बाद में मुझे कौन मिला, नोरबू मिला, और वो जो है वो मेरी बेस्ट कंपेनियन है, वो मेरा बेस्ट फ्रेंड है और बेस्ट पर्सन है जिसके साथ मैं ये कोरा कंप्लीट कर सकता हूँ। He suggested we hire some yaks to carry our luggage, which I interpreted as a good sign, and he had no intention of prostrating himself all around the mountain. तो यहाँ पे प्रोस्ट्रेटिंग का मतलब क्या होता है, लाइंग डाउन, इस तरीके से जब आप लेट जाते हो रोड पे। तो यहाँ पे उसने क्या बोला, नोरबू ने, नोरबू ने ऑथर से बोला कि हम कुछ याक्स जो है वो हायर कर लेते हैं इस तरीके की, जो हमारा जो भी लगेज है ये कैरी करके चलेगी। तो उसने बोला हाँ ठीक है, अच्छी बात है। और उसने नोरबू ने ये भी बोला कि पर मेरा कोई इंटेंशन नहीं है कि मैं प्रोस्ट्रेटिंग करूँगा माउंटेन के आसपास। प्रोस्ट्रेटिंग यानी कि मैं माउंटेन के आसपास का जो चक्कर है वो ये लाई डाउन होके यानी कि इस तरीके से रोड पे लेट लेट के नहीं करूँगा, क्योंकि अब जो ये कोरा है ये गाड़ी से नहीं होता चक्कर लगाना, ना पैदल होता है। ये लोग क्या करते हैं, लेटते हैं, फिर अपने आगे के पैर अपने सर तक लाते हैं, फिर सर को आगे ले जाते हैं, फिर पैर को सर तक लाते हैं, फिर सर आगे ले जाते हैं, और इस तरीके से आगे अपनी बॉडी को इस तरीके से फोल्ड करके ओपन करके, फोल्ड करके ओपन करके, कर करके पूरा कैलाश पर्वत का एक चक्कर लगाते हैं और तब जाके कोरा होता है। तो नोरबू कहता है कि मैं ऐसे तो नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैं तो बहुत फैट हूँ।
Not possible he cried, और वो बोलता है कि मेरे लिए तो ये करना पॉसिबल ही नहीं है। Collapsing across the table in hysterical laughter, और वो एकदम से बोलते बोलते चेयर पे ही गिर जाता है कि हंसते हंसते कि मेरे से तो बाबा ये पॉसिबल नहीं है, मैं तो बहुत मोटा हूँ। It wasn't his style and anyway his tummy was too big. तो उसने बोला ये तो मेरा स्टाइल नहीं है और मैं ऐसा बिल्कुल हूँ भी नहीं, और मेरा टमी जो है, मेरा पेट है वो बहुत निकला हुआ है, तो ये लेट लेट के कोरा करना मेरे लिए इम्पॉसिबल है। लेकिन फिर भी दोनों ने साथ मिलके अपना कोरा कंप्लीट किया। So children, this was all about this chapter और इस कैसे हमने silk road के बारे में पढ़ा और कैसे हमको पता चला कि silk road जो है एशिया को और यूरोप को कनेक्ट करता है और कैसे ऑथर ने अपना कोरा कंप्लीट करा एक अनोनिमस फ्रेंड नोरबू के साथ। तो आई होप आपको चैप्टर बहुत अच्छा लगा होगा। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, क्योंकि नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए क्या लेके आने वाली हूँ, इसी चैप्टर की समरी और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, क्योंकि Magnet Brains आपके घर तक free of cost quality education लेकर आ रहा है। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड एंड बाय।